Earn money from credit cards. अगर आप Credit Card से रुपए कमाना चाहते हो तो आप बिल्कुल आसानी से कमा सकते हो। इस वीडियो के अंदर मैं आपको ऐसे पांच वे बताने वाला हूं जिनसे आप Credit Card से रुपए कमा सकते हो। काफी सारे लोग Credit Card से दस या बीस हजार रुपए भी कमा रहे हैं, तो आप भी कमा सकते हो। गाइस, अगर आप Credit Card से रुपए की सेविंग कर लेते हो तो ऑटोमेटिकली आप रुपए को कमा भी लेते हो। तो आगे जो आने वाले पांच वे होने वाले हैं वो इसी के ऊपर आधारित होने वाले हैं। First, shopping discount. अगर आप अमेजोन और फ्लिपकार्ट के ऊपर जाओगे तो काफी सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर आपको पांच परसेंट या फिर तीन परसेंट का कैशबैक देखने को मिलता है, वो आपको Credit Card के ऊपर देखने को मिलता है। तो अगर आप शॉपिंग करना चाहते हो और आप ऐसे ही शॉपिंग कर रहे हो तो आपको ज्यादा पैसे भरने पड़ेंगे। बट अगर आप Credit Card का इस्तेमाल करोगे और वहां पर ऑफर हुआ तो आपको पांच परसेंट का कैशबैक देखने को मिलने वाला है, जो कि काफी ज्यादा हो जाता है। अगर आप अमेजोन का और फ्लिपकार्ट का कार्ड है आपके पास तो आपको और भी अच्छा कैशबैक देखने को मिलता है। अगर आप अमेजोन और फ्लिपकार्ट के Credit Card के बारे में नहीं जानते हो तो मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बनाई है, इनके अंदर क्या डिफरेंस है, आप उस वीडियो को जाकर मेरी देख सकते हो, जिससे आपको काफी बड़ा डिस्काउंट देखने को मिलता है। काफी सारी वेबसाइट आपको काफी कमाल का कैशबैक देती है, जिसे आप हजार, दो हजार या फिर पांच हजार की भी सेविंग कर सकते हो। अगर आपका शॉपिंग का अमाउंट बढ़ा हुआ तो ऑटोमेटिकली ही आप यहाँ पर अर्निंग कर पाओगे। अगर आप ऐसे ही शॉपिंग करते हो तो आपको पूरे रुपए भरने पड़ते हैं। बट ऐसा कई बार होता है कि काफी सारे जो Credit Card होते हैं उनके ऊपर आपको ऑफर देखने को नहीं मिलता है, बट काफी सारे Credit Card होते हैं उनके ऊपर आपको ऑफर देखने को मिलता है। तो आप उन Credit Card का इस्तेमाल करते हो तो आप काफी सारे रुपए ऑनलाइन शॉपिंग करके अमेजन और फ्लिपकार्ट से कमा सकते हो। Second, earn from points. अगर आप Credit Card से अर्निंग करना चाहते हो तो उसका सेकंड वे है वो है पॉइंट्स। अगर आप कई बार पेमेंट करते हो तो कई बार आपको पॉइंट्स देखने को मिलते हैं, और अगर आपके पास ज्यादा पॉइंट हो जाते हैं तो आप उनको कन्वर्ट कर सकते हो मनी के अंदर, वाउचर के अंदर, या फिर साथ ही में आपको कई बार और भी ऑफर देखने को मिलते हैं। तो ये काफी बढ़िया वे है। काफी सारे लोग इससे भी दस बीस हजार रुपए कमा लेते हैं अगर उनके पास ज्यादा पॉइंट इकट्ठा हो जाते हैं। तो आपके पास जो भी पॉइंट इकट्ठा हो आप उनको रिडीम कर सकते हैं, तो ये काफी बढ़िया वे हो जाता है। सो जो आपका Credit Card है वो कैशबैक वाला है या फिर वो सब ये सब फैसिलिटी देता है तो आप काफी अच्छे पॉइंट कमा सकते हो और आपको काफी ज्यादा फायदा होने वाला है। आप उन पॉइंट्स को मनी के अंदर कन्वर्ट कर सकते हो या फिर कोई और ऑफर भी ले सकते हो। Third, free hotel and flights. अगर आप Credit Card का इस्तेमाल करते हैं, ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो कई बार आपको पॉइंट्स भी देखने को मिलते हैं और साथ ही में काफ़ी सारी कंपनी है वो कई बार आपको फ्री में फ्लाइट की टिकट भी दे देती हैं। साथ ही में काफ़ी सारे आपको होटल्स के अंदर फ्री भी मिल सकते हैं जो कि आपको पॉइंट के आधार पर या फिर माइल्स के आधार पर हो सकते हैं, या फिर कई बार कंपनी आपको ऐसे भी ऑफर दे देती है। तो ये काफ़ी बढ़िया वे है इससे अर्न करने का। अगर आप कहीं पर होटल में जाना चाहते हो या फिर आपको फ्लाइट की टिकट बुक करनी है तो वो काफ़ी ज़्यादा महंगी होती है, बट अगर आपकी जो Credit Card कंपनी है आपको ऑफर दे रही है और आपने इतना कमा लिया है तो आपको ये बिल्कुल फ्री में मिल सकते हैं। तो ऑटोमेटिकली ही आपने यहाँ पर पैसा कमा लिया या फिर आप कह सकते हो कि आपकी बचत हो सकती है। फोर्थ, अर्न फ्रॉम कैशबैक। अगर आपको किसी सामान के ऊपर कैशबैक मिल रहा है तो आपकी बचत हुई, ऑटोमेटिकली ही आपने उसके अंदर से रुपया कमा लिया। तो काफी सारी जो Credit Card कंपनी होती है उन्होंने काफी सारी कंपनी के साथ पार्टनरशिप कर रखी होती है, तो अगर आप उनके ऊपर जाकर पे करते हो तो आपको एक दो परसेंट का कैशबैक भी देखने को मिलता है, तो इसका आप बेनिफिट उठा सकते हो। और अगर आप किसी काम से उस कंपनी के अंदर पेमेंट करनी पड़ जाए तो आप अपने Credit Card से पेमेंट कर सकते हैं और आपको उसका कैशबैक भी देखने को मिलता है। काफी सारी जो Credit Card कंपनी होती हैं वो आपको रेंट के ऊपर या फिर किसी भी तरह की पेमेंट के ऊपर एक परसेंट या फिर दो परसेंट का कैशबैक देती हैं, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको कैशबैक भी देखने को मिलेगा और आप यहाँ पर बिल्कुल आसानी से पैसे कमा सकते हैं। बट काफ़ी सारी जो कंपनी है वो आपके ऊपर इंटरेस्ट भी लगाने वाली हैं और काफ़ी सारी जो कंपनी है वो फ्री में नहीं देती हैं, तो आपको अपनी terms and condition credit card की वो जरूर पढ़ लेनी है अप्लाई करने से पहले या फिर उसको यूज करने से पहले। फिफ्थ, नो इंटरेस्ट बेनिफिट। अगर आप Credit Card से शॉपिंग करते हो तो आपको चालीस पचास दिन का टाइम मिलता है अपनी पेमेंट को करने में। इस टाइम के बीच आपके ऊपर कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगता है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप बैंक से लोन लोगे तो वो आपको काफी ज्यादा महंगा पड़ने वाला है, बट अगर आप Credit Card का इस्तेमाल करोगे तो आपको चालीस पचास दिन तक कुछ पे करने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है, आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगने वाला है। बट अगर आप चालीस पचास दिन के बाद पे करोगे तो आपको काफी बड़ा चार्ज लगेगा और ये एक साल का चालीस पचास परसेंट भी हो सकता है। सो हमेशा से टाइम के ऊपर ही आपने पे करना है। अगर आप टाइम से बाद जाकर पे करोगे तो आपको काफी बड़ा नुकसान होगा और इस चालीस पचास दिन के अंदर जो आपको पैसा मिलता है आप उसका अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं, उसको कई जगह इन्वेस्ट भी कर सकते हैं। आपको इसका मेन फायदा यही मिलेगा कि आपको बैंक लोन लेने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है, जिससे आपका काफी बड़ा खर्चा भी बच जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको चालीस पचास दिन तक आपको कुछ नहीं भरना पड़ेगा। तो ये एक काफी बड़ा बेनिफिट Credit Card आपको दे देता है। सो ये थे वो पांच वे जिनसे आप Credit Card से रुपए कमा सकते हो। आप इनसे बिल्कुल डायरेक्टली तो नहीं बट इनडायरेक्टली आप पैसे कमा ही सकते हो। मोस्टली आप Credit Card के जो पॉइंट होते हैं उनको आप रिडीम कर सकते हो, तो ये आपका डायरेक्ट वे हो जाता है, बट आपको यूज तो करना ही पड़ेगा। आप ऐसे ही रखकर उससे रुपए नहीं कमा सकते हो। बट आप कोई भी Credit Card हो उसको यूज करने से पहले या फिर अप्लाई करने से पहले उसकी टर्म्स एंड कंडीशन जानना काफी ज्यादा जरूरी हो जाता है। Credit Card के काफी ज्यादा नुकसान भी होते हैं और काफी ज्यादा फायदे भी होते हैं। इसके क्या नुकसान होते हैं और क्या फायदे होते हैं, इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाई थी, उसके प्रोस एंड कॉन्स, आप उस वीडियो को भी जाकर देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन के ऊपर या फिर कार्ड में आपको लिंक भी मिलेगा, या फिर आप मेरे चैनल के अंदर भी जाकर देख सकते हैं। सो ये थे Credit Card से अर्न करने के कुछ वे। अगर आपको जाना चाहते हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। Thanks for watching.